Pakistan ने Navjot Singh Sidhu को दिया झटका। क्रिकेटर और कांग्रेस नेता Navjot Singh Sidhu की परेशानी और बढ़ गई है। Pakistan यात्रा और पाकिस्तान सेना प्रमुख से गले मिलने के बाद निशाने पर आए सिद्धू को Pakistan ने झटका दिया है। इमरान खान के प्रधानमंत्री पद के शपथ ग्रहण समारोह से वापस भारत लौटने के बाद सिद्धू ने कहा था कि भारत पाक सीमा से 2.5 किलोमीटर दूर करतार साहब के दर्शन के लिए द्वार खोलने को लेकर उनकी पाकिस्तान के सेना प्रमुख से बात हुई। हालांकि अब पाकिस्तान की तरफ से स्पष्टीकरण जारी कर कहा गया है कि एक घटना से इसका निर्णय नहीं किया जा सकता है, इसकी एक लंबी प्रक्रिया है और दोनों देशों के बीच बातचीत के बाद ही इस पर फैसला हो सकता है। इस खबर के बाद अकाली दल ने कांग्रेस पर हमला बोल दिया है। गौरतलब है कि करतारपुर में गुरु नानक देव ने अपने जीवन के 18 बरस गुजारे थे। भारत और पाकिस्तान के बीच करतारपुर से लेकर गुरदासपुर जिले में स्थित डेरा बाबा नानक तक कॉरिडोर बनाए जाने का प्रस्ताव है, जो लंबे समय से अटका हुआ है। इस 4 किलोमीटर लंबे कॉरिडोर को सिख श्रद्धालुओं को ध्यान में रखते हुए बनाया जाना है। गौरतलब है कि पाकिस्तान सेना प्रमुख बाजवा से गले मिलने पर सिद्धू ने सफाई देते हुए कहा था कि आर्मी चीफ बाजवा ने मुझे पहली पंक्ति में बैठे देखा तो मेरे पास आए। उन्होंने कहा कि गुरु नानक साहब के 550वें प्रकाश दिवस पर भारत के डेरा बाबा नानक से लेकर पाकिस्तान में स्थित करतारपुर साहब के दर्शनों के लिए श्रद्धालुओं को बिना रोकटोक रास्ता प्रदान करने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान सरकार की तरफ से खंडन के बाद सिद्धू अकाली दल के नेताओं के निशाने पर हैं।